Rbl Bank लिमिटेड के अंदर जब मैंने मेरा पिछला वीडियो अपलोड कर दिया था, उसके टारगेट्स थे दोस्तों फर्स्ट अक्टूबर से लेके आपको सेवेंथ अक्टूबर की, यानी आज तक इसके अंदर कौन से भी लेवल पे आपने लिए हैं, मेरे कहने पे फ्रेश एंट्री भी करके चल रहे हैं, सभी लोग अभी भी डबल से ट्रिपल प्रॉफिट में हैं दोस्तों। अगर RBL bank 190 level touch होगा तो आपको डबल से ट्रिपल प्रॉफिट 190 लेवल पे ही हो जाएगा। पर मैंने ये बात भी कह दी थी कि RBL Bank के अंदर जो भी 184 लेवल पे मेरे कहने पे लेके चल रहे हैं, जो भी 175 नीचे स्टॉक जाता हुआ 170 पे भी मेरे कहने पे RBL Bank को बाई करके चल रहे हैं, तो देखिए एग्जिट कर लीजिए। जिधर आप एंट्री लेके चल रहे हैं उधर ही आपको डबल प्रॉफिट हो रही है, एग्जिट कर लीजिए। ये बात मैंने 184, 178 लेवल पे जो जो भी RBL Bank में एंट्री करके चल रहे हैं ये बात मैंने बता दी थी। उसके बाद ये बात बता दी थी जो भी 170 पे जब पिछला वीडियो अपलोड कर रहा था फ्रेश एंट्री लेके चल रहे हैं, अगर वीकली टारगेट्स भी मिल रहे हैं तो इसके अंदर 179 में एग्जिट करेंगे, ये बात भी बता दी थी। आप देख सकते हैं इस हफ्ते में 179 नहीं 184 को जाके स्टॉक रिवर्सल आया है और 190 जाता हुआ दिखा। जो भी 190 पे ही एंट्री करें सभी लोग डबल से ट्रिपल प्रॉफिट में एग्जिट हो जाएंगे। जो भी 184 के पास RBL Bank को खरीदें, रिवर्सल जाते हुआ मेरा स्ट्रैटेजी फाइव रुपीज़ के हिसाब से मेंटेन करें, जो मैंने अपने वीडियोस में बताते ही रहता हूं RBL Bank के। तो देखिए आप डबल से ट्रिपल प्रॉफिट में आज भी बता रहा हूं, जो भी 184 के लेवल पे के पास खरीदें डबल प्रॉफिट में एग्जिट हो जाइए दोस्तों। जो भी 190 के पास लेके चल रहे हैं 180 का ओवरऑल एवरेज बन चुका है, अभी भी आप लोग प्रॉफिट में ही है। स्टॉक को थोड़ा होल्ड करके चलिए, आप लोगों को 190 लेवल पे डबल से ट्रिपल प्रॉफिट होने वाली है, थोड़ा पेशेंस रखिए दोस्तों। Hello everyone, मैं हूं मोहम्मद सोहेल, आप लोगों के सामने स्टॉक पे बात कर रहा हूं RBL Bank लिमिटेड। अगर आप पहली बार मेरे यूट्यूब चैनल पे आए हैं तो मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करिए। दोस्तों जब मैंने फर्स्ट अक्टूबर को वीडियो अपलोड कर दिया था, सात अक्टूबर तक टारगेट्स बताते हुए देखिए सभी टारगेट्स आपको देखने को मिले। उससे पहले मैं थोड़ा पीछे चले जाता हूं, जब मैंने सितंबर में वीडियो अपलोड कर दिया था, जब बता दिया था कि 155, 156, 157 के लेवल के नज़दीक तक स्टॉक जा रहा था, तो आप लोगों को बता दिया था कि 156 या 155 के लेवल के पास आप फ्रेश एंट्री कर सकते हैं 170 में एग्जिट करने के लिए। आप देख सकते हैं फर्स्ट अक्टूबर तक वो लेवल्स आप सभी को देखने को मिली। उसके बाद जो भी इसके अंदर एवरेज स्ट्रैटेजी मेंटेन कर रहे थे, मेरे कहने पे फाइव रुपीज़ का और सेवन रुपीज़ का एवरेज स्ट्रैटेजी मेंटेन कर रहे थे, 190 पे मेरे कहने पे जो भी एंट्री लिए हैं 170 तक मैंने एवरेज स्ट्रैटेजी मेंटेन करने के लिए कहा। उसके बाद स्टॉक रिवर्सल जाता हुआ दिखा आप लोगों को, तो फाइव रुपीज़ और सेवन रुपीज़ के हिसाब से 190 लेवल पे जो भी लिए हैं एवरेज स्ट्रैटेजी मेंटेन करिए, वन तक, ये बात भी आप लोगों को मैंने बता दी थी। और 170 लेवल पे जो भी एंट्री करे हैं रिवर्सल जाता हुआ एवरेज करिए, ये बात भी बता दी थी। उसके बाद स्टॉक पूरा 156 के लेवल के नज़दीक तक चले गया और 170 पे डबल से ट्रिपल प्रॉफिट में मैंने एग्जिट करा दिया। उसके बाद देख सकते हैं 190 लेवल जो भी एंट्री करके चल रहे हैं और मेरे कहने पे फाइनल एवरेज 170 तक कर रहे हैं, 180 का ओवरऑल एवरेज बन चुका है दोस्तों। 180 से 190 जाता हुआ दिखा, डबल से ट्रिपल प्रॉफिट में एग्जिट हो जाएँगे। अभी के लिए जो भी 184 में मेरे कहने पे खरीदें, 178 पे मेरे कहने पे खरीदें, ये दो लेवल आप एग्जिट हो जाइए। और जो भी 190 पे लेके चल रहे हैं दोस्तों, थोड़ा टाइम लग रहा है, थोड़ा पेशेंस लगाइए, आप फिर से डबल से ट्रिपल प्रॉफिट में एग्जिट हो जाएँगे 190 लेवल पे। और मैं इस हफ्ते की बात कर रहा हूँ, अगर आप इस हफ्ते में ट्रेड करना चाहते हैं एट्थ अक्टूबर से लेके फोर्टीन्थ अक्टूबर तक ये फ्रेश एंट्री है दोस्तों। इसके अंदर आपको एक हिंट देता हूँ मैं, जो भी इसके अंदर ये गैप अप ओपनिंग दिख रही है आपको, ये वाली गैप अप ओपनिंग, अगर स्टॉक रिवर्सल जाएगा तो भी फिर से 164 के लेवल तक जा सकता है। आप वन, आप अगर आप फ्रेश एंट्री करना चाहते हैं तो भी अब आप कर ले सकते हैं 177 लेवल पे। इसके अंदर 170 पे एवरेज करिए, सेवन रुपीज़ के हिसाब से एवरेज हुआ तो, अगर फाइव रुपीज़ के हिसाब से एवरेज हुआ तो 172 में आप एवरेज स्ट्रैटेजी मेंटेन करते हुए चल सकते हैं। ऐसे क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि आर एस ए तो बॉटम लेवल है, अगर ऊपर जाके अप ट्रेंड लेवल भी पकड़ने लगा 160 के सॉरी 60 लेवल के ऊपर, तो आपको 90 इसमें पक्का देखने को मिलेंगी दोस्तों। अगर यहाँ से भी यह रिवर्सल में रिकवरी करके बॉटम ट्रेंड लाइन टच कर रहा है तो आपको 170 लेवल देखने को मिलेंगे। जो इधर इसने ये जो गैप अप ओपनिंग आपको दिख रही है, या गैप अप ओपनिंग के पास ही आपको बॉटम ट्रेंड लाइन जाता हुआ दिखेगा। इसीलिए थोड़ा सब्र रख के चलिए, आपको फिर से 190 पे ही जिधर एंट्री करें उधर ही डबल से ट्रिपल प्रॉफिट होने वाली है दोस्तों। अब चलिए मैं वीडियो में आगे बढ़ जाता हूँ। अगर आपने अभी तक मेरा telegram channel ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर लीजिए for intraday live tips and stock market updates के लिए, और बन जाइए दोस्तों हाइपर ट्रेड फैमिली के मेंबर। और एक बात, आपको मेरे telegram channel का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आज का दिन है seventh October 2020 Wednesday. RBL bank का क्लोजिंग है दोस्तों 177.10 पैसा। ये जो मैं टारगेट्स निकाला हूँ, टारगेट्स एट्थ अक्टूबर 2020 थर्सडे यानी कल के लिए निकाला हूँ। कल के दिन आपको बाइंग अपॉर्चुनिटी देखने को मिले मेरे लेवल्स पे, सेलिंग अपॉर्चुनिटी भी देखने को मिले। आप मेरे टारगेट्स कल मार्केट में लेके चल सकते हैं। कल मार्केट में मेरे levels, targets and stop loss पे ट्रेड करने के लिए आप अभी स्क्रीनशॉट निकाल लीजिए। अगर आप कल एंट्री हो चुकी है आपकी लेवल्स में, चाहे वो बाइंग साइड हो सेलिंग साइड हो, आपको अपॉर्चुनिटी मिल रही है, पोजिशनल लेवल मिल रहे हैं, तो आप क्या करिए, immediate targets and stop loss लगा लीजिए। स्टॉप लॉस हिट हो रहा है तो कितना कम नुकसान हो रहा है, टारगेट हिट हो रहे हैं तो कितना प्रॉफिट हो रहा है, आपको खुद पता चल जाएगा दोस्तों।